तो दोस्तो इस वीडियो में आपको जो information मिलेगा वो है royal passes का information कब वो release होगा किस-किस sector में release होगा यानि किस-किस reason में और साथ ही आपको बताऊंगा कुछ importance जो की आपको मालम चलेगा कि क्या मिलने वाला है बड़ थोड़ा background देना जरूरी है season 8 का जो royal passes वाला section है वो locked हो गया तो हम अभी royal passes 19 के उपर में बात करेंगा तो यहाँ पर जो information निकला है वो यह है कि PUBG Mobile का season 19 का royal passes स्टार्ट होगा May 17 को दो बज़े के आसपास यानि UTC time और इंडिया time की बात करते हैं तो साड़े 7 बज़े यानि सुबह के साड़े 7 बज़े की बात है और अगर बात करते हैं दूसरे जो reason है उसकी तो यहाँ पर May 16 का 10 PM EST वाले इस्टन वाले जो होते हैं time zone वहाँ पर तो यहाँ पर यह सारे जो चींज़े हैं आपको दिखेगा तो दोस्तों जैसे ही royal passes स्टार्ट होगा तो आपको मिलेगा 600 elite passes जिहां और elite plus जो passes होते हैं वो मिलेगे 1800 जिहां और सा अभी के लिए जो information निकला वो आपके साथ बाटा होगे में 17 को आपको साथ साथ बजे सुबह के आपको यह passes available हो जाएंगे तो आप जरू से इसे use कर सकते हैं लेकिन अभी जो बात करते हैं जो data miners होते हैं वहाँ से बहुत सारे information और लेडी leaks हो गया है और यहाँ पर जो कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों यह सारे जो paces थे यह आपको मिल जाएंगे आपको 17 तारीक के onwards तो मैं आसा करता हूँ यह आपको पसंद आया होगा तो दोस्तों ये सारे जो information था related to जो royal passes होता 19 उसको लेके और यहाँ पर आपको बता दूँ कि जैसा मैंने time बता दिया है इस time में आ जाएगे और जो अभी मैंने आपको rewards दिखाए आपको कैसा लगा मेरे साथ आप feedback में या comment section में share कर सकते हैं और मैं मिलूगा किसी और एक वी जाल रखें बादाए